हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, और अगर आप लोग हिंदी मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए भैया Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल, जहां पे क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक आपको दी जाती है एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी एकदम फ्री। साथ ही साथ यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन, जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर लेके आ सकते हो। इतना ही नहीं, अगर आप हमारे ई बुक्स या E-Notes को अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। तो आइए देखते करना क्या है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे class 10th mathematics arithmetic progression, जो कि आपका चैप्टर नंबर 5 है। इसमें अब हम बात करेंगे exercise 5.2 में क्वेश्चन नंबर 11 से लेकर क्वेश्चन नंबर 15 तक। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 क्या बोल रहे हैं सर? क्वेश्चन नंबर 11 का कहना है कि which term of the AP, AP आपको दिया हुआ है, will be 132 more than its 54th term. बहुत ज्यादा आसान है, बहुत ज्यादा आसान है, आपको ज्यादा कुछ करना नहीं है। आपसे सिर्फ वो इतना पूछ रहा भैया कौन सा टर्म, कौन सा टर्म एपी का है ना, कौन सा टर्म एपी का 132 ज्यादा होगा उसकी 54th term से। तो एक बार जल्दी से आप लोग मुझे बता दीजिए कि कैसे करोगे आप लोग इसको, कैसे करोगे सर? सर बहुत ही ज्यादा आसान है, 54th term बोला है ना कि भैया कौन सी टर्म, तो लेट से सर कि हम बोल रहे हैं उसकी एनथ टर्म, उसकी एनथ टर्म क्या होगी भैया, will be, which term of the AP will be 132 more than its 54th term, more than its 54th term. अभी आपके पास ये किस्सा शुरू हो जाएगा। देखो ना, कौन सी टर्म हमें भी नहीं मालूम, कौन सी टर्म हमें भी नहीं मालूम। 132 ज्यादा है उसकी 54th term से, 132 ज्यादा है उसकी 54th term से, ठीक है। तो सर आपके पास कुछ कुछ चीजें तो गिवन दी है, वो क्या क्या दिया है कि सर आप ए एन का तो खेल लगा दोगे, लेकिन आपको ए बी गिवन दिया है 3 और डी आपको दिया हुआ है sir second term minus first term 15 minus 3 जो कि हो जाएगा आपके पास 12। बस बाकी तो आप सर कर लेंगे। ए एन हो जाएगा हमारे पास a plus n minus one into D बराबर 132 प्लस ए फिफ्टी फोर हो जाएगा ए प्लस फिफ्टी थ्री डी, ठीक है। ए से ए आपके पास क्या हो जाएगा, कट जाएगा। अब आप बात को ध्यान से समझना, डी आपके पास दिया हुआ है 12, आप डी को डाल दो, N minus one multiply by twelve बराबर one thirty two plus fifty three multiply by twelve. इतना क्लियर हो गया बढ़िया तरीके से। तो n minus one multiply by twelve बराबर ट्वेल्व थ्री सा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फाइव सा सिक्सटी थ्री, सिक्स थर्टी सिक्स प्लस आपके पास वन थर्टी टू। अब यहां पर आपके पास कितना हो जाएगा, मैं सिर्फ एन माइनस वन ही लिख रहा हूं, बाकी इनको प्लस करके डिवाइड में एक ही बार में मैं ट्वेल्व को भेज दूंगा। यहां पर हो जाएगा eight six seven, seven sixty eight divided by कितना आपके पास ट्वेल्व। अब ट्वेल्व से जरा डिवाइड करो उसको सर, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू और ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट, सिक्सटी फोर। तो एन आपके पास कितना आ जाएगा सिक्सटी फाइव। इसका क्या मतलब हुआ कि सर ऐसी सिक्सटी फिफ्थ टर्म है इनकी, मतलब कि सिक्सटी फाइव टर्म इसकी ऐसी है, मतलब सिक्सटी फिफ्थ टर्म इसकी ऐसी होगी जो वन थर्टी टू ज्यादा होगी उसकी फिफ्टी फोर टर्म से। तो क्या लिखोगे, सिंपल सिंपल सी चीज लिखनी है कि therefore sixty fifth term of an AP is 132 more than its 54th term. समझ गए कि नहीं समझे? अरे समझ गए कि नहीं समझे? थोड़ा जल्दी से एक बार देख लो, हो जाएगा क्या? बढ़िया तरीके से हो जाएगा। बस ऐसे करके हो गया आपका इलेवेंथ। और क्या करना था, कुछ भी नहीं। अब आपके पास एक को और क्वेश्चन है, क्या बोल रहा है सर, बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, बहुत ज्यादा ध्यान से समझना, इसमें मैं डिवाइड करके आपको बता दूंगा। सर आपके पास दो एपी है जिसका सेम कॉमन डिफरेंस है, दो एपी जिनका सेम कॉमन डिफरेंस है। The difference between their hundredth term is hundred, what is the difference between their thousandth term? बहुत ज्यादा आसान। देखो सर, लेट सपोज कि मैं एक एपी मान रहा हूं जिसमें मेरे पास जो फर्स्ट टर्म होगी वो ए होगी और जो कॉमन डिफरेंस होगा वो तो डी होगा और जो एनथ टर्म होगी वो एन होगी। मेरा कहने का मतलब क्या है कि मैं यहां पर मान रहा हूं एक ऐसा, जैसे लेट सपोज एपी मान रहा हूं A one, A two, A three और ऐसे करते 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 उसके पास कितना है, ए एन टर्म्स है। अब एक और एपी है मेरे पास जिसमें है मेरे पास B one, B two, B three, B four और ऐसे करते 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 कितना हमारे पास बी एन। बहुत ज्यादा आसान, बहुत ज्यादा सिंपल, अभी पता चलेगा इन सबको, अभी पता चलेगा इन दोनों को, इन दोनों को अभी पता चलेगा, है ना। देखो कैसे, अब हमको क्या बोल रहा है यहां पर, कि इनकी हंड्रेड टर्म का डिफरेंस, जैसे कि अगर हम लोग इसकी हंड्रेड टर्म की बात करेंगे तो कुछ ना कुछ होगा और इसकी हंड्रेड टर्म की बात करेंगे तो कुछ ना कुछ होगा, ठीक है। अब इन दोनों की हंड्रेड टर्म के बीच का डिफरेंस, मतलब कि अगर मैं बात करूं ए हंड्रेड माइनस मेरा कितना बी हंड्रेड, देखो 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 ए हंड्रेड माइनस मेरा कितना बी हंड्रेड और ये कितना होगा सर हंड्रेड, क्योंकि इसने बोला कि the difference between their hundred term is hundred, मतलब ए हंड्रेड माइनस बी हंड्रेड कितना हंड्रेड। अब एक बात को ध्यान से समझो, ए हंड्रेड को हम क्या लिख सकते हैं sir, A plus ninety nine D लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं। माइनस लगाया, बी में अपन ने क्या लिखा, बी प्लस नाइनटी नाइन डी, चलो इज इक्वल्स टू कितना हंड्रेड। अब आपके पास ये कितना हो जाएगा कि A plus ninety nine D minus B minus ninety nine D is equals to कितना आपके पास हंड्रेड, नाइनटी नाइन से नाइनटी नाइन कट जाएगा, आपके पास आ जाएगा ए माइनस बी बराबर कितना सौ। क्या इतना क्लियर हो गया? हो गया सर। और ये आपके पास आ गई इक्वेशन नंबर फर्स्ट, ये आपके पास आ गई इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अब आपसे पूछ रहा है कि what is the difference between their thousand term, मतलब कि आपको डिफरेंस निकालना है a thousand minus B thousand का, a thousand minus B thousand का। अब आप ए थाउजेंड को क्या लिखोगे सर? सिंपल सी बात है, ए थाउजेंड को हम क्या लिखेंगे, A plus triple nine D minus, आप बी थाउजेंड को क्या लिखोगे, B plus triple nine D, ठीक है। अब आपके पास जब आप इसको ओपन करोगे तो A plus triple nine D minus B minus कितना ट्रिपल नाइन डी, इससे ये कट गया तो A minus A A minus B कितना सर, ए माइनस बी तो आपके पास कितना है हंड्रेड है। सिंपल, मतलब कि the difference between their thousand term कितना हो जाएगा आपके पास, बी हो जाएगा कितना थाउजेंड। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट लो, ले लिया स्क्रीनशॉट, ठीक है। बस अब एक बात को और ज्यादा ध्यान से समझना, इनकी चाहे कोई भी टर्म का बीच का डिफरेंस होगा, इनकी चाहे हजारवीं टर्म का बीच का डिफरेंस, सौवीं टर्म के बीच का डिफरेंस, नाइनटीन्थ टर्म के बीच का डिफरेंस, नाइनटी नाइन्थ टर्म के बीच का डिफरेंस, कोई भी टर्म के बीच का अगर इनका डिफरेंस होगा तो वो आपके पास हंड्रेड ही होगा। क्यों? क्योंकि आपके पास सेम कॉमन डिफरेंस है, यहां पर दोनों एपी का सेम कॉमन डिफरेंस है, तो इनकी टर्म के बीच का डिफरेंस हमेशा उतना ही रहेगा। समझ गए बात को ध्यान से, पक्का, बढ़िया तरीके से। बस तो फिर अब आ जाओ देख लेते हैं कि हमारे पास अगला क्वेश्चन कौन सा होगा। ये वाला अगला है और ऐसा क्वेश्चन हमने कंसेप्ट में सॉल्व किया, तो एक बार जल्दी से ट्राई करो। किया, ट्राई किया? हाँ सर ट्राई किया। बस तो फिर आप अगर ट्राई किया तो जल्दी से कर लेते हैं इसको सर, आ जाओ।
अगर हम लोग बात करेंगे ये वाले क्वेश्चन के, तो आपको बोल रहा है कि how many three digit number are divisible by seven. सबसे पहला थ्री डिजिट नंबर कौन सा होता है और सबसे आखिरी वाला थ्री डिजिट नंबर कौन सा होता है, केटीसी में बताया हुआ है। देखो देखो देखो, इधर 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 एक बात समझना, केटीसी का मतलब होता है किशोर तेजवानी का कंसेप्ट। अब किशोर तेजवानी कंसेप्ट ये कहता है कि भैया थ्री डिजिट नंबर जो सेवन से डिविजिबल है, हमें कितने कितने ऐसे नंबर हैं जो थ्री डिजिट नंबर है और वो सेवन से डिविजिबल है, हमें ये निकालना है। ठीक है, आपको यहां पर क्या बताया गया था कि सबसे छोटा थ्री डिजिट नंबर कौन सा है? सर हंड्रेड। और सबसे बड़ा थ्री डिजिट नंबर कौन सा है? नाइन नाइन नाइन। क्योंकि देखो इससे पहले अगर बात करें तो 99 आता है जो कि टू डिजिट नंबर है, और यही सबसे पहला थ्री डिजिट नंबर है। और अगर देखा जाए तो इसके बाद कौन आएगा? थाउजेंड आएगा जो कि फोर डिजिट हो जाएगा। तो सबसे बड़ा थ्री डिजिट नंबर ट्रिपल नाइन है। अब हंड्रेड का मैंने क्या बताया था आपको कि आप हंड्रेड को ले लो और क्योंकि आपको डिविजिबल बाय सेवन निकालना है ना, तो आप सेवन से इसको क्या करो, डिवाइड करो। क्या करना है सर? सेवन वन जा सेवन, बचेगा थ्री और जीरो को नीचे उतार के सर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। क्लियर है? अब यहां पर टू से और आगे सेवन नहीं कट पाएगा, पॉइंट लगाना पड़ेगा। पॉइंट को मत लगाना, पॉइंट को मत लगाना, सिर्फ एक काम करना, और ये नंबर सिर्फ छोटे नंबर के लिए करना है, है ना, सबसे छोटा थ्री डिजिट नंबर के लिए करना है कि आपको क्वोशेंट में वन ऐड करना है। कितना हो गया यहां पर? फिफ्टीन हो गया। अब फिफ्टीन का आपको सेवन के साथ क्या करना है, मल्टीप्लाई। अच्छा फिफ्टीन सेवन का कितना हो जाता है आपके पास? वन जीरो फाइव हो जाता है। कितना हो जाता है? वन जीरो फाइव। मतलब कि ये जो आपकी सीरीज शुरू होगी ये कहां से होगी भैया? वन जीरो फाइव से होगी। वन जीरो फाइव के बाद अगला सेवन का मल्टीपल कौन होगा? सर इसी में आप सेवन को ऐड कर दो, मतलब कि आपके पास वन वन टू। अरे राइट या रॉन्ग? देखो भैया मैंने क्या किया, मैंने बहुत आसानी से फिफ्टीन इंटू सेवन किया। सेवन फाइव से कितना हो गया? थर्टी फाइव हो गया। सेवन वन जा सेवन और टेन। क्लियर हो गई ये बात? हाँ सर क्लियर हो गई। लेकिन बात यहां पर नहीं है, बात आपकी ये है कि आपने ये तो कर दिया और आपने अगला नंबर भी निकाल दिया वन वन टू। अब वन वन टू के बाद सेवन और ऐड कर दो तो आपके पास कितना आ जाएगा सर? सिंपल वन वन नाइन। अच्छा ऐसे करते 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 अपने को आखिरी नंबर भी निकालना है जो सेवन से डिविजिबल होगा, तो वो आएगा इधर से, वो इधर से आएगा। अब इधर से के लिए क्या करना पड़ेगा सर? यहां पर हमें सेम टू सेम काम करना है कि आपको ट्रिपल नाइन को डिवाइड करना रहेगा सेवन से, ठीक है। सेवन वन जा सेवन, बचा कितना? टू। अब आपके पास सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ठीक है, बचा कितना? वन। और आपके पास नाइन आ गया, सेवन टू जा फोर्टीन, बचा कितना आपके पास? बचा यहां पर फाइव। अब फाइव तो सेवन से जाएगा नहीं, आपको सिंपली क्या करना है, वन फोर्टी टू को सेवन से मल्टीप्लाई करना है, दैट्स इट, बात खत्म।
तो आप जब 142 को 7 से मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा यहाँ पर सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन फोर जा twenty eight, twenty nine, seven one जा सेवन और नाइन, नाइन नाइनटी फोर हो जाएगा यहाँ पर आपके पास। कितना हो जाएगा? एंड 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 करके 994 हो जाएगा। अब क्योंकि आपको निकालना है कि ऐसे कितने नंबर्स हैं, आपको निकालना है कि ऐसे कितने थ्री डिजिट नंबर है, मतलब you need to find the value of n, कि आपके पास n कितना होगा। क्लियर है बात? मतलब कि 105, 112, 119 ऐसे करते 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 994 तक ऐसे कितने नंबर है। जैसे एक नंबर तो ये हो गया, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा कुछ होगा, पांचवा कुछ होगा, छठवां कुछ होगा, ऐसे करते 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 कैसे क्या 28 नंबर है, क्या 34 ऐसे नंबर है, क्या आपके पास 35 ऐसे नंबर है जो 7 से डिविजिबल है इनमें। तो आपको सिंपली क्या करना है, n की वैल्यू फाइंड करना है। अब हम लोग जानते हैं nth term of an AP का फॉर्मूला, उस सीरीज के हिसाब से, इस प्रोग्रेशन के हिसाब से आपके पास ए तो पता चल गया ना कितना है 105, और कॉमन डिफरेंस क्योंकि आपके पास 7 से डिविजिबल है तो आपने क्या किया 7 7 7 7 के मल्टीपल निकाल लिए 105 के बाद। भैया 105 के बाद अगर 7 हम लोग ऐड करेंगे तो आएगा 112, और 112 आपको पता है कि पूरा डिविजिबल है 7 से। नहीं हो रहा भरोसा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, यहां पर बता देता हूं, ये पूरा डिविजिबल होगा 7 से। देखो ना, सेवन वन जा सेवन, बचेगा आपके पास 4, और सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। तो ऐसे आपने क्या कर दिया, एक एक नंबर यहां पर निकाल लिया। तो डी आपके पास कितना है, अरे आपका कच्चा नींबू कितना है सर, कॉमन डिफरेंस है 7, और ये आपके पास ए एन कितना होगा सर, ए एन है लास्ट टर्म जो कि होगा 994। सिंपल वाली बात है, भयंकर सिंपल वाली बात है। आपको निकालना भैया कितनी टर्म्स हैं, तो क्या करोगे सर, ए एन बराबर कितना हो जाएगा, A plus N minus one into में कितना डी। ए एन कितना है सर 994, ए कितना है sir 105, N minus one into D कितना है सर 7। सिंपल। चलो चलो चलो, अब आपको क्या करना है, सिंपली यहां पर क्या करना है, आपको 994 में से 994 में से 105 को माइनस करना है और बाकी n माइनस वन इंटू कितना 7। अब अगर आप 994 में से 994 में से 100 माइनस करोगे तो 894, 894 और 889 कितना 889 डिवाइड कर दो 7 से, तो आपके पास कितना आ जाएगा, n माइनस वन के बराबर आ जाएगा। अब ये काटो, अब इसको काटो भैया, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। तो आप n जैसे ही 1 को इधर लेके आओगे तो आपके पास हो जाएगा 128। कितना आ जाएगा 128, माइनस का 1 लेफ्ट साइड तो 128, मतलब कि 128 टर्म्स आपके पास इधर ऐसी होंगी जो 7 से डिविजिबल होंगी। There are 128 terms which are divisible by कितना आपके पास 7। एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट तो लेना पड़ेगा भाई, ले लो जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट।
तो क्या लिख दोगे आप लोग यहाँ पर कि देयरफॉर कितने 128 numbers are there, three digit are there, जो कि डिविजिबल है किससे, सेवन से। क्या लिख दोगे, therefore 128 number are divisible by seven. एक बार जल्दी से प्यारा वाला स्क्रीनशॉट लो और ये केटीसी को भूलना मत, क्योंकि हर एक की अगर आपने रेंज पता कर ली ना कि कहां से थ्री डिजिट शुरू होते हैं और कहां से खत्म होते हैं, फिर तो पूरा का पूरा यही अपनाना है और काम बन जाएगा आपका। क्लियर हो गई बात आसानी से। मतलब कि ऐसे कितने थ्री डिजिट नंबर है जो सेवन से डिविजिबल होंगे, 128 ऐसे नंबर है, ठीक है ना। अरे हो गई बात खत्म, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते। तो जैसे ही अब हम लोग आगे बढ़े, आगे हमारे पास आ खड़े एक नए क्वेश्चन, बोल रहा है कितने मल्टीपल्स हैं फोर के जो कि लाए करते हैं आपके टेन और टू फिफ्टी के बीच। अब अगर आपके टेन और टू फिफ्टी के बीच हम लोग फोर के मल्टीपल्स निकालेंगे तो आपको यह बात मालूम है कि फोर का हर मल्टीपल फोर से डिविजिबल भी होगा, फोर का हर मल्टीपल फोर से डिविजिबल भी होगा, ये मालूम है आपको। तो आपको एक रेंज दे दी कि इसके और इसके बीच में कितने, और ये बात आपको मालूम है कि टेन के बाद, टेन के बाद अगर हम बात करें इलेवन तो वो फोर का मल्टीपल होगा क्या? फोर का मल्टीपल मतलब फोर के टेबल में आना, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, नहीं होगा। अच्छा टेन के बाद इलेवन नहीं होगा, ट्वेल्व होगा क्या? हाँ होगा। तो वहां से ही आपकी क्या हो जाएगा भैया, प्रोग्रेशन शुरू हो जाएगा। ट्वेल्व होगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फाइव जा ट्वेंटी, ऐसे करते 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 हमें आखिरी नंबर भी चाहिए। लेकिन सर ये पॉसिबल कैसे है? अरे आपको केटीसी से पॉसिबल बताया ना मैंने कि आपको बस रेंज पता करनी है टेन से कहां तक की निकालना है, टू फिफ्टी तक। मतलब कि अब यहां से यहां का अगर निकालना है और कितने का मल्टीपल है आपके पास, आपके पास है फोर का मल्टीपल, तो फोर टू सा कितना हो जाएगा, एट बचेगा आपके पास टू। क्लियर है? ठीक है। तो आपको क्या बताया मैंने कि आपको वन ऐड करना है, क्या करना है आपको, वन ऐड करना है, कितना हो जाएगा थ्री। अब थ्री फोर सा कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ठीक है। तो आपके पास ट्वेल्व से शुरू हो गया, क्लियर हो गई बात। फिर फोर को ऐड कर दो सिक्सटीन, फिर फोर को ऐड कर दो ट्वेंटी। तो ये तो हमें बात समझ में आ गई। अब आपको टू फिफ्टी के लिए चेक करना है ना, आ जाओ। आपको यह पता लगाना है कि भैया 250 से पहला ऐसा कौन सा नंबर है जो फोर से डिविजिबल होगा या फोर का मल्टीपल है। बात एक ही है यहां पर। तो आपने क्या करा, 250 को फोर से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। फोर सिक्स कितना 24, बचा कितना वन, जीरो लगाया। फोर टू जा कितना एट, बचा टू। अब नहीं होना, नहीं होना, तो आप 62 को सीधा सीधा क्या कर दो, फोर से मल्टीप्लाई कर दो। फोर टू जा एट और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, तो कितना हो गया टू फोर्टी एट।
248 एक आखिरी, इनके बीच का एक आखिरी नंबर 248 ऐसा नंबर है जो 4 का मल्टीपल होगा। 4 का मल्टीपल का मतलब है कि वो 4 से डिवाइड भी करेगा। तो ये केटीसी का कंसेप्ट है भाई, पता लगा लिया ऐसे, बहुत शानदार तरीके से पता लगा लिया सर। अब फिर से ये पूछ रहा है कि हाउ मेनी, मतलब we need to find the value of n. आजा आजा आजा, बहुत ज्यादा आसान है। कितने ऐसे नंबर होंगे इसके बीच में जो 4 के मल्टीपल्स हैं। तो ये आपके पास तो प्रोग्रेशन आ गया। अब आपको मालूम है आपके पास ए है 12, आपके पास डी है 4 और आपके पास लास्ट टर्म दिया हुआ है 248। अच्छा, और आपको क्या निकालना है भैया, एन निकालना है। अब आपके पास फॉर्मूला भी तैयार है, ए एन बराबर A plus N minus one into कितना आपके पास डी। ए एन आपके पास कितना है 248, ए आपके पास कितना है 12 और n minus one into D आपके पास कितना है 4। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब आपके पास 12 अगर लेफ्ट साइड में आप लेके आओगे तो आपके पास आ जाएगा 236 अपॉन में कितना 4 बराबर में कितना n माइनस वन। सिंपल है बात, अरे जल्दी बोलो, सिंपल है बात, सिंपल है। अब आपको क्या करना है भैया, अब आपको 4 से डिवाइड करना है। 4 फाइव जा 20 है ना, और 4 नाइन जा 36। आपके पास n कितना आ जाएगा सर, माइनस का 1 लेफ्ट साइड प्लस में हो जाएगा तो n आ जाएगा हमारे पास 60। देयरफॉर 60 क्या है आपके मल्टीपल्स ऑफ 4 लाई बिटवीन आपका क्या क्या 10 एंड 24, 10 एंड 250। सिंपल, बहुत ज्यादा सिंपल। केटीसी का ध्यान रखना, प्रोग्रेशन बन जाएगा, क्वेश्चन अपने आप सॉल्व हो जाएगा। यही तो है केटीसी का कमाल, क्योंकि वो मचा देता है एकदम धमाल, ठीक है ना। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, आ जाओ, आगे बढ़े चचा। हाँ sir, sir question number 50, for what value of n, n की क्या वैल्यू होगी, are the nth term of the two APs. दो एपी दिए, एक तो है 63, 65, 67 जो कि आगे तक चलता जा रहा है, इनफाइनाइट प्रोग्रेशन है, और दूसरा दिया है आपको ये, ये बोल रहा है भैया कि इनकी nth टर्म क्या है, इक्वल है। अब nth टर्म होने का मतलब समझना, आपको यहां पर दो में बांट रहा हूं मैं एपी, आपकी एपी को मैं दो में बांट रहा हूं, समझना बहुत ज्यादा ध्यान से। एक एपी तो है आपके पास 63, 65, 67, जो कि आगे तक क्या कर रही है, जाती जा रही है, जाती जा रही है, जाती जा रही है। और दूसरी एपी 3 के बाद आ रही है 10, 10 के बाद आ रहा है 17, और ये भी क्या कर रहा है भैया, जाता जा रहा है, ठीक है।
हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब अगर मैं बात करूं आपके हिसाब से तो मुझे इसका एनथ टर्म फाइंड करना है। मुझे क्या फाइंड करना है? मेरा मोटिव क्या है? मेरा मोटिव है इसका एनथ टर्म फाइंड करना, ठीक है। आपको ए कितना दिया है? 63 दिया है। आप डी कैसे निकालोगे? Second term minus first term से निकालूंगा, कितना आ जाएगा? 2 आ जाएगा। अच्छा, अब एनथ टर्म निकालने क्या बोले? निकालो सर। तो आपको पूछ रहा है एन की वैल्यू, आपको पूछ रहा है एन की वैल्यू और इनकी एनथ टर्म्स क्या है? बराबर है। तो मुझे मोटिव है भैया ए एन निकालना है यहां से, जो कि निकलेगा a plus n minus one into D से। अब ए एन क्या है भैया? ए एन है सर, ए की वैल्यू है 63 प्लस एन माइनस वन, ना आपके पास एन है ना आपके पास ए एन, ठीक है। तो n minus one into D आपके पास कितना सर? डी आपके पास 2। क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई। आपको ए एन यहां से फाइंड करना है, जो कि हो जाएगा 63 प्लस टू एन माइनस टू। ये भी क्लियर हो गई बात, क्लियर हो गई। अब सर ए एन आपके पास कितना हो जाएगा? 61 प्लस में टू एन। इसको दे दो भैया, आपको यहीं पे ही छोड़ दो, इसको आप यहीं पर ही छोड़ दो। मुझे एक बात बताओ, आपको यहां पर इसका भी एनथ टर्म फाइंड करना है, करना है। आपको ए दिया है क्या? दिया है 3। आपको डी दिया है क्या? दिया है second term minus first term, जो कि कितना हो जाएगा? 7 हो जाएगा। अब आपको क्या फाइंड करना है भैया? ए एन, जो कि कितना हो जाएगा? A plus n minus one into D. एक काम करो, इसको कैपिटल डी नाम दे दो, दूसरे एपी का आदमी है ना, ठीक है, इंटू कैपिटल डी। तो ए एन आपके पास कितना हो जाएगा? ए, ए एक काम करो, ए को भी बदल दो, कैपिटल ए कर दो, ठीक है ना, जो कि हो जाएगा 3 plus n minus one into D आपके पास कितना है? 7। तो ए एन आपके पास कितना हो जाएगा? 3 plus seven n minus seven. तो ए एन आपके पास कितना हो जाएगा? सेवन एन माइनस फोर। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको एन की ऐसी वैल्यू मांग रहा है जिसमें कि nth term of the two APs क्या है? बराबर है। देखो एनथ टर्म्स इन दोनों एपी की क्या है भैया? बराबर है। मतलब क्या? मतलब कि सर ए एन जो होगा वो ए एन का बराबर होगा। अरे बोलो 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 जल्दी बोलो, जो आपका ए एन होगा वो इस ए एन के क्या होगा? बराबर होगा, बराबर होगा। तो आपके पास 61, 61 प्लस में आपके पास कितना? 2n बराबर है आपके पास इस ए एन के, जो कि आपके पास सेवन एन माइनस में कितना? 4। ठीक है, हो गया, कोई दिक्कत नहीं। आप क्या करो, आप सेवन एन को लेफ्ट साइड में लेके आओ, 61 को राइट साइड में लेके जाओ। आपके पास हो जाएगा two n minus seven n बराबर माइनस का 61 माइनस का 4 माइनस का फाइव एन बराबर माइनस का 65, माइनस से माइनस कट जाएगा, आपके पास एन आ जाएगा 65 अपॉन में 5, जो कि आपके पास आ जाएगा कितना? 13।
तो आपके पास ऐसी n की क्या वैल्यू होगी जो इसकी nth term इक्वल होगी? तो इन दोनों की थर्टींथ टर्म क्या होंगी? सेम होंगी। क्या लिखोगे आप कि thirteenth term of this AP given AP are क्या आपके पास इक्वल। अरे आसान है, आसान है कि नहीं आसान है? देखो बहुत ज्यादा आसान है। क्या है? बहुत ज्यादा आसान है। आपको सिंपली लिख देना है लास्ट में, therefore 13 terms of both these AP are equal. क्या लिख दोगे? लिख दो क्या? लिख देता हूं। क्लियर है? हो जाएगा काम, हो जाएगा। ये आपको क्वेश्चन ने गिवन दिया था, ये क्वेश्चन के हिसाब से ही पता लगा पाए हैं, और आपसे इसलिए उसने क्या मांग ली, आपसे इसलिए उसने उसकी एनथ टर्म मांग ली। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप, ले लिया स्क्रीनशॉट। आगे की बात कर ले, चलो आगे की बात करते हैं। तो बस अब क्या आगे है ही नहीं, खत्म कर लिया हमने क्वेश्चन बढ़िया तरीके से। तो बस यही तो काम है Magnet Brains का कि आपको प्रोवाइड करना 100% क्वालिटी ऑफ फ्री एजुकेशन, वो भी किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक। हमारे कुछ टॉप कोर्सेज हैं जिसके बारे में मैं आपको जल्दी से बता देता हूं, जो कि है इंग्लिश और हिंदी मीडियम वालों बच्चों के लिए। अगर आप लोग इंग्लिश मीडियम से हैं तो आप लोगों के लिए Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल, जहां पे आपको प्रोवाइड की जाती है किंडरगार्टन से लेकर क्लास 12 तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी इंग्लिश मीडियम में। प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां पर सारे ही टीचर के, सारे ही सब्जेक्ट के, सारे ही चैप्टर के, सारे ही टॉपिक्स के, सारे ही सब टॉपिक्स को मस्त तरीके से कवर किया गया है। साथ ही साथ कम्युनिटी के ऑप्शन पे अपनी नजरें बना के रखें, क्योंकि यहां पर आता है Magnet Brains का अपडेट। Video को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भरपूर तरीके से कर देना, और आप हमें फॉलो कर सकते हो Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, ग्रैब E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हो, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हो। एक बात और, हमारे कुछ टॉप कोर्सेज में एक और बहुत अच्छा सरप्राइज आप लोगों के लिए कि Magnet Brains हिंदी मीडियम नाम का एक चैनल है, जहां पे आपको प्रोवाइड की जाती है क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में। साथ ही साथ कवर किए जाते हैं आपके Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, मतलब कि यहां पर सभी तरीके के क्या किए जाते हैं, स्टेट बोर्ड्स आपको कवर करवाए जाते हैं। और हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो बस आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ध्यान रखें और पढ़ाई करते रहें क्योंकि वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.